अब आज की जो क्लास है विजल बिसीक्य प्रैक्टिकल कि उसमें हम लोग क्वेशन नंबर 13 करेंगे जिसमें आपको लिखा हुआ राइट प्रोग्राम टू सौट डाइनेमिक एरे ओफ एन नंबर्स एंड इन श्ट्रिंग्स यानिकि आपको एक डाइनेमिक एरे बनाना है और उसमें उसको सौर्टिंग करनी है तो यह सिंपल सौर्टिंग वाला जो प्रोग्राम है वही है तो साइन्मेंट नंबर 13 करते हैं अपको एक इम्पोर्टेंट यह है कि विजल बेसिक में जो नंबर्स हैं और जो आपके स्ट्रिंग होते हैं दोनों के लिए और इता हम बिलकुल सेम वैजियबल की तरह काम करता है क्लियर है तो अब तो असाइन्मेंट नंबर 13 को हम लोग बना करके देखते हैं सबसे पहले में विज्वल बिसिक ओपन कर दूंगा और सिंपल सा एक प्रोग्राम बनाना है सौर्टिंग का जिसमें हमको एरे बनाना ह रहा हूं और हम लोग इसकी स्वांट थोड़ा बड़ा कर लेते हैं कि क्लियर दिखाई दे यहां पर मैं सबसे पहले एक बटन बनाऊंगा और इसमें लिख देता हूं सौर्ट हमको दो चीद करनी यह नंबर और सौर्ट वन यह नंबर लिख सकता हूं और सौर्ट टू दो यहां पर दिख रहा है किएक नमबर को भी सौर्ट करना है और स्ट्रिंग को भी स्टोट करना है दो क्या करें हैं इसरी अपको Бद्ध की साइज नहीं देना होता है तो मैंने यहां पर कोई साइज दिए और हम उसमें जो भी वैल्यू लेंगे नंबर्स को तो मैंने यहां पर दो दो स्टेटमेंट लिखा पहली लाइन पर जो लिखा हुआ है वह एक डाइनेमिक करे है और रीडिम करके उसकी साइज दी जाती है तो मैंने तुरंत इसकी साइज देदी आप चाहें तो उसको दस लाइन के बाद भी दे सकते हैं दुबारा 5-10 करना वो भी कर सकते हैं रीडिम करके तो यह सिंपल आपका स्टैक से डाइनेमिक एरे को मैंने साइज दे दी है और मैं वैल्यू देता हूं अगर मुझे सॉटिंग करना तो मैं जान मुझक को पटांग वैल्यू दूमना है यहां पर देखिए जिरो से स्टा दो तीन चार्व पांच वैल्यू आएगी और आपको पता है कि यह वन होगा यह टू होगा यह थ्री होगा और यह फोर होगा एरे का इंडेक्स से स्टार्ट करके हम फोर तक चला सकते हैं लेकिन विज्जूल बेसिक में एक खासियत है कि एरे का जो इंडेक्स होता है वो कि वर से भी स्टार्ट कर सकते हैं मैं यहां पर थोड़ी सी सिक्वेंश में नहों करकि से इन वेलीव कहरें दोटिक Deaf पार करना है कि कर 172 आए जिसकोब सॉर्टिंग कर देना जो सोटे और गया समझते हें कि बबल सौट होता क्या जिस सबसे पहले क्या होता है यहां पर हमारे पास पूछ 156 तो बबल सॉट में क्या होता है शुरू के दो नंबर्स को लिया जाता है और इनको बढ़ते करम में रख देते हैं तो इधर आ जाएगा और सेवन इधर आ जाएगा लियर तो एक इस्टेप के बाद 27156 ऐसा हो जाएगा फिर यह नेक्स्ट दो को लेंगे और इसको बढ़ सेवन यहां जाएगा फाइव यहां जाएगा ऐसा एक स्टेप जब जाएगा तो सेवन जो अपनी सही पोजिशन पर लास्ट पर पहुंच जाएगा लास्ट में तो एक एलिमेंट एक लूप में यहां से यहां तक आ जाएगा सही जगह पर पांच एलिमेंट है तो लूप सकते हैं तो पता है कि 25 तो और अंदर में यहां पर KY Cheese कोड करेंगे को होती है कि यह नंबर यहां आजाना और यह नंबर यहाँ एसे ऐवन और 5 यहाँ इथा यहाँ इतर आ जाना जलता है और प्रोग्राम हमने पहले भी बनाया है तो असल में यह बोलता है कि जब भी हम दो नंबर लेंगे और वह सॉटेट और में नहीं है यानि कि यह वाला नंबर जो है वह छोटा है तो स्वैपिंग हो जाएगी अगर यह नंबर बड़ा होता जैसे यहां पर होता सेवन और यहां होता नाइन त होता अगर इढ़े नाइन होता धर सेवन होता तो बबल सॉट में स्वैपिंग मतलब शेवन आगे आ जाता और नैन पीछे चल चलिए तो स्वैपिंग इंडिशन में होगी Register मैं जब आपका भी जो पीशे वाला नंभर है वह छोटा होगा सामने इसको अल्प्लिमेंट करन आएनोंर चला रहा है वोग कुम्कि हमारा इंडेक्स जिरो से चल रहा है राए ल therapists भी और एलिमन फोट में चलाएंगे हूं शर्ट जब कर ज वह जब चलेगा और इंटर्णल एकस्ट यह अलिख पर आहां बर्र आपको यहां पर चलाना होगा थी तक क्यों चला है क्योंकि आपको पता है कि इसलिए चला रहे हैं कि अगर हमारे पास दो नंबर है तो यह दोनों सेलेक्ट होंगे थाइम पर यह दोनों सेलेक्ट होंगे और पांच है तो चार बार चलाना पड़ेगा क्योंकि जब पांच वी बार चलाएंगे तो इसका कंपरिजन किस्ते होगा आगे तो कुछ है पर यहां पर लूप चलाया और यहां पर जो रहेगा उससे एक कम रहे गए चलिए हम लुगा इसको कड़ते हैं कि अभण कंडिशन लगाएंगे और यहां पर स्वैपिंग का कोड लिखेंगे स्वैपिंग का प्रोग्राम पहले भी बना चुके है कि स्वैपिंग में अब यूज कर सकते हैं और यहां पर सब्सक्राइब कंडिशन देते हैं कि एए प्लस वन अगर ग्रेटर तैन है कि सी से अब होगा कि स्वैप करेंगे हम स्वैप करने के लिए क्लिए क्या होगा यहां पर एक टेमपरेजी बिए पर लेंगे टी स्वैपिंग का प्रोसेस है हमने कैसे किया इसको भी एक बड़ समझ लेते हैं अगर हमारे पास दो वैरियेबल है इसको अगर मैं A C बोलूं इसको मैं अगर A C बोलता हूं तो यह A C प्लस वन होगा क्यों सी प्लस प्लस वन होगा क्योंकि अगर यह एक वन है तो उसके बगल वाला एक टू होता है एक आगे होता है तो A C प्लस वन अगर A C बड़ा है A C से तो स्वैपिंग होगी यानि यह यहां चला जाएगा और यहां अगर क्या यूजकर integral कर रれ हैं क्या होता है अगर आपके पास दो वैल्यू है मानके चलिए टू है और दूसरी वैल्यू है सिक्स इसका नाम बस आप याद रखिए यह एसी है और यह एसी प्लस वन है कुल है कि इसको इसमें रखा तो यह खाली ओगया अब यह खाली होगा और यहां पर रखा तो यह आगे थोड़े गोलों कि ते और एक विद्स और रेड Quick हूँ कड़ू से और बींद Strateg रहा है और दूसरी जे ब्लू क्लाइर की है उसमें ब्लू क्लाइर को ऐहां देना है और रेड वाटर को वहां देना है तो इसको चेंज करना है कि कलर चेंज करना है रेड ग्लास का पानी ब्लू में जाना चाहिए ब्लू ग्लास का पानी उसमें जाना चाहिए तो आप क्या करोगे एक एक एक्स्ट्रा ग्लास ले लोगे एक एक्स्ट्रा ग्लास मैंने लिया यह जो एक जिस को फ़ो ऊख सकती होर। को पहले हैं इसमें आजएंगा पानी आने मस्सeg मत्लब के त Spam कि अबने सब्च्राइब करते बाला का रर्त वाला त्ट वाला यह स्मझेट वाले करें है लिआ उसको क्या होगा आपका रेड कलर का वॉटर आ जाएगा और यह वाला जो है वो एंप्टी हो जाएगा अँप टी वाला था उसको हम यहां पर इसका वॉटर जो है हम यहां पर यहां पर देदेंगे यहां जो adt친 लॉटर है उसको हम यह पर पिदेदे और आप यहां पर यह के आट ब्लू इस गुर। कुरूँ करने करें के खाली वाले में सबसे पहले एस एक को खाली कड़िए सी 88 दे को टी मेरे दिग हैं अब a Mission यहां से प्लस वन में इसका व्यव्य देए हम एसी का वैल्यू फूराना जो डिआ अब स्वैप तो फोगी अलकिन इसक्रीन पर दिखाई कैसे देगा तो उसके लिए हम क्या करेंगे यहां पर करने हैं कि प्रिंट कि अब बाद क्या होगा अब हम एक लूब चला करके एरे की वैल्यू को प्रिंट कर देते हैं कि लूप चला करके एरे की वेल्यू कैसे प्रिंट करेंगे मैं आपको पता है कि चार बार क्यों लिखा हूंने क्यों कि इसको प्रिंट कर देते हैं अब यह बिफॉर स्वैप यहां पर प्रिंट करते हैं मतलब कि ऐपींग के पहले आपका क्या था कि बातने पढ़ीगे हाई था और अब सुखेंग के लिए लिए चलीकिकर देखते हैं पर जब मैं इसको रण करूंगा ध़र करना पड़ेगा क्योंकि अलग अलग अउन बनगर्स आ改ी है तो स्वैब के पहले नमबर का सिक्वेंस तो क्या था कि अभी क्या हो गया है सब्सक्राइब कि अुल्टे ओर्डर में अब इसको असेंडिंग और में जम जाएं अब शिर्पे जो लेस ग्रीटर देन दिख रहे हैं इसको लेस्टेम कर दो यह आपका असेंडिंग ओडर में जम जाएगा यह यह आपका जो आफ्टर स्वैपिंग जो प्रोसेस हुई है उसमें आपको समझ में आ रहा होगा कि आफ्टर स्वैपिंग में क्या हुआ पहले जो नंबर किसी भी स सिक्वेंस में डालो आउटपुट यही आएगा जैसे मैं आपको देखा रहा हूं कि अगर यहां पर आप कुछ भी डालते हैं यहां पर मैं सब्सक्राइब कर देता हूं और साट की जगा सब्सक्राइब तो भी आउटपुट वही आएगा जो स्वैपिंग के बाद आया इसको हम तीन प्रोसेस में किये हैं यहां पर साबसाब समझ में आ रहा होगा कि हमने क्या किया पहले एक बैरियेबल एरे बनाया फिर एरे को एज इस प्रिंट कर दिया साट नवे दस सतर बीस फिर हम लोग यहां से यहां तक स्वैप किये और उसके बाद दब दुबारा से पूर्ड की यह सेम कोड हैं हाँ पर रिंट किकले तो वह उर् 챙ोगै रहे हैं मत्तब आप उसको कैसे कை में और चोड़े सिकवेंज समया आएगा यासे अपने सुना हो है कि आपसे कभी सुना हो डिरी को आप कैसे भी उपर उछालोगे वह एक दम सिद्धा होके कहिं नीचे आती तो किसी भी अग्ल में अफसके अगर उपर चोड़ दोके न तो वह अपने आपको करती हो तिक वैसे यह उपर इंपुट में अगर आप कुछ भी देते हो आउटपुट में आपको वही चीज़ मिलेगा उपर आप कुछ भी सिक्वेंस चेंज करते हैं अब यह हमारा नंबर को हमने स्वेप किया अब स्ट्रिंग को स्वेप करना है सेम प्रोसीजर है कुछ भी नहीं करना है पूरा कोड हम कॉपी करेंगे ऐसा यहां तक सिंपल मैंने इसको कॉपी किया विजुल बेसिक की खास बत लिए कि यही चीज़ अगर सी में होता तो थोड़ा सा आपको कोड चेंज करना पड़ता है कि विजुल बेसिक में कुछ भी नहीं करना है के वाल यहां सौट विल Commission में जाना है पूरे कोड को मैं पेश्ट कर दूंगा कि छोटिंग फोड़ता है सेम耵े चिसरफ और नाम से लिक लें ऑद्यान से लिख रहा हूं अमन मैं पूरा स्मॉल लेटर्स में लिख रहा हूं गरी कैपिटल स्मॉल को अलग मानता है और यहां पर मैं लिखता हूं अमित और यहां पर लिखते हैं हम राजा अब देखिए नाम वाला पहले आएगा लेकिन तीन नाम वाले तो उसको भी वह अरेंज करेगा कि सेकेंड नाम है तो फिर कौन आएगा पहले ए एन है तो कौन आएगा पहले देखते हैं तो थर्ड जो सेकेंड वाला सॉर्टिंग उसमें कुछ भी नहीं कर रहा है हमको देखिए क्लिक किया कांट चेंज डेटा टाइप आप एनी ओके आपर भी हमको स्ट्रिंग लेना पड़ेगा पेजाख उल में पार इन्टीजर चेंग cleanly अचली यहां पर देखते हैं तो कहें विफवर फैपिंग पहले का जो इन्म dallaас यहां पर साथ सब देख सकते हैं कि पहले जैसा लिखा हुआ है एज वैसा ही प्रिंट हो गया है तो और स्वैपिंग के बाद आप देख रहे हैं कि पहले आया अमन फिर अमित फिर अनीता फिर राजा फिर जाहिद यह जो है वह अलफाबेटिकल ओडर में जम गए हैं क्योंकि ए नाम जो है वह तीनों जगा है इसलिए उसका सेकंड अक्षर देखा एम पहले आता है एन बाद में आता है देगी नहीं पर सेम है तो यह वाले को लिए पहले अमन लिए यह कुछ भी नहीं करना है कि इंपुट चेंज करिए और विज्वल बीसिक उसको अलफाबेटिकल ओडर में जमाया का चाहिए वह इंटीजर हो चाहिए वह फ्लोटिंग पॉइंट वैल्यों यानिकि डबल सिंगल हो या फिर डाइनेमिक एरे ओफ एन नंबर सेंड एंड इस ट्रिंग दोनों को हमने किया कि यह डाइनेमिक एरे है और यह स्ट्रिंग का एरे था और उपर हमने उसका नंबर को सॉट किया